रघुपति राघव राजाराम पतीत पावन सीताराम रघुपति राघव राजाराम पतीत पावन सीताराम सीता राम बोलो सीता राम भज्ये प्यारे तुम सीता राम जै रखुनन दन जै घन शाम पती तपावन सीता राम बोलिये शियावर राम चंद्र भगवाने की जै बोलिये पावन सुत्य हनुमाने की जै नमश्कार प्रियादर्शकों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटिव चैनल पर और मैं पंडित नेतिशास्त्री आप सभी दरशकों का बहुत-बहुत स्वागत करता हूं मैं आपको बताऊंगा कि साल 2021 में राम नवमी का पर्व कब है पूजा का शुब मूरत क्या रहेगा और राम नवमी से जुड़ी हुई कुछ जरूरी बातें आज के इस एपिसोड में मैं आप सभी वक्तों के साथ शेयर करूँगा और साथ ही साथ राम नवमी पूजा की विधी भी मैं आप लोगों को बताऊंगा प्रिय साथियों वीडियो को प्रारंप करने से पूर्व सभी वक्त हाथ जोड़ करके भगवान श्री राम चंदर जी को प्रणाम करेंगे और उसके बाद आज के इस एपिसोड की शुरुव बात करेंगे बोलिये श्यावर राम चंद्र भगवाने की जय बोलिये पवनसुत हनुमाने की जय प्रिय दर्श्कों आज के इस एपिसोड में मैं आपको बताने वाला हूं कि साल 2021 में राम नवमी का पर्व कब है पूजा का शुभ मूरत क्या रहेगा पूजा की विधी क् प्रिय साथियों राम नवमी का पर्व चैत्र मास की नवमी तिथि को मनाया जाता है और यह पर्व भगवान श्यरी राम चंद्र जी के जन्म के उपलक्ष में मनाया जाता है इसलिए इसे राम नवमी कहा जाता है और ऐसी मान्यता है कि राम नवमी के दिन जो भी भग सच् शिरी राम जी की पूजा करते हैं, उनके उपर शदा शिरी राम चंदर जी का आशिरवाद उनकी कृपा बनी रहती है। इसलिए अगर आप भी राम नवमी के दिन सच्चे मन से भगवान शिरी राम जी की पूजा करते हैं, उनका गुंगान करते हैं, तो भगवान शिरी राम जी की कृपा आपके उपर भी हो सकती है. प्रिय साथियों, अब मैं आपको बताता हूँ की शिरी राम नवमी की पूजा विथी क्या होती है? साथियों, राम नवमी के दिन सुभा जल्दी उठकर के सनार करें और सनार करने के बाद शुद्वस्तरधारन करने के पश्चात अपने पूजा अस्थल पर बैठ जाएं. चावल और इसी के साथ साथ तुलसी दल भी आपने जरूर रखना है. तुलसी का पत्ता भी आपने अपनी पूजा में जरूर शामी करना है. उसके बाद भगवान शिरी राम चंदर जी की शोड़ो शुपचार पूजा करें, विधिवत रूप से उनकी पूजा करें. पू के सभी सदस्यों को तिल्क करें. ऐसा करने से घर के सभी सदस्यों पर भगवान शिरी राम चंदर जी की कृपा बनी रहती है, उनका अश्रिवाद बना रहता है. साथियों, ये है शिरी राम नवमी के दिन शिरी राम चंदर जी की पूजा की विधि. साथियों, अब मैं आ स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, यहां पर में डिटेल शो कर दे रहा हूं साथियों 2021 में राम नौमी का पर्व 21 अप्रेल बुधवार के दिन होगा साथियों 2021 में शीरी राम नौमी का पर्व 21 अप्रेल बुधवार के दिन होगा प्रियसाथियों पूजा का शुब महुरत 21 अप्रेल को सुबह 11 बज करके 2 मिनट से और दो पहर के 1 बज करके 38 मिनट तक होगा शुब महुरत पूजा की कुल अवधी रहेगी 2 घंटे और 36 मिनट इस समय के दोरान आप भगवान श्रीराम चंदर जी की पूजा कर सकते हैं अगर इस समयावधी के दोरान आप भगवान श्रीराम चंदर जी की पूजा करते हैं तो उनकी कृपा आपको बेहत जल्द प्राप्थ हो सकती है प्रियसाथियों अब श्रीराम नवमी से जुड़ी कुछ अन्य महत्त पूर्ण बातें मैं आप सभी के साथ शेर करना चाहता हूँ प्रभु श्रीराम जी विश्ण भगवान के साथ में अवतार थे और चैतर महीने की नवमी तिथी को उनका जनम दीवस मनाया जाता है जिसे की हम श्रीराम नवमी भी कहते हैं कुछ महत्त पूर्ण बातें इस दिन अगर आप करते हैं तो बेहत जल्द आपको गवान श्रीराम चंदर जी की कृपा की प्राप्ती हो सकती है प्रियसाथियों श्रीराम नवमी के दिन आप रामायन का पाठ अगर करते हैं तो आपकी सभी परिशाणिया सभी कष्ट आपके दूर हो सकते हैं इसलिए राम नवमी के दिन रामायन का पाठ जरूर करना चाहिए अपने घर में आप स्वयम से भी या ब्रहमन को बुला करके भी रामायन का पाठ अपने घर पर करवा सकते हैं उसके बाद अगर आप इस दिन राम रक्षा सोत्र का पाठ करते हैं तो ये भी बेहत कल्याणकारी होता है राम नवमी के दिन राम रक्षा सोत्र का पाठ करने से मनुश्य के उपर आने वाली सभी भी पत्तियों को भगवान श्री राम चंदर जी दूर करते हैं और ऐसे परिवारों में सदा सुक शानती रहती है, जहां पर राम नवम्मी के दिन राम रख्षा सोत्र का पाथ होता है। इसके अलावा, राम नवमी के दिन, राम लला जी की मूर्ती को पालने में जुलाने का भी महत्व है, राम नवमी के दिन, राम भगवान की मूर्ती को पालने में भी अवश्य जुलाना चाहिए, साथियों ये कुछ बाती मैंने आपको बताई हैं, जो अगर आप राम नवमी के दिन इन बातों को करते हैं, इन कारियों को करते हैं, तो आपको भी भगवानश्री रामचंदर जी की असीम कृपा की, असीम अनुकंपा की प्राप्ति हो सकती है। प्रिय साथियों, मैं उमीद करता हूँ, आप सभी भक्तों को आज का एपिसोड बेहत पसंद आएगा। अगर आज के इस एपिसोड से जुड़ा हुआ आपका किसी भी तरह का कोई प्रशन है, तो कमेंट बोक्स के मांध्यम से आप अपना वेह प्रशन हम से पूछ सकते हैं। बोलिये श्री राम चंद्र भगवानी कीजे, बोलिये सीता मैया कीजे, बोलिये हरवान जी भगवानी कीजे।